कल्पना सोरेन ने दिवंगत फादर स्टेन स्वामी को आदिवासी अधिकार कार्यकर्ता बताते हुए सोशल मीडिया पर लिखा है कि पुलिस हिरासत में उनकी मौत भारत के लोकतंत्र और मानवाधिकार पर काला धब्बा है। उन्होंने चुनाव परिणाम को उनकी मौत का बदला लेने की शुरुआत बताकर तुलना की है। कल्पना सोरेन ने लिखा है कि जेसुइट पादरी फादर स्टेन स्वामी चौरासी साल के थे। वह आदिवासियों के अधिकार की लड़ाई लड़ रहे थे। कल्पना ने लिखा कि इतनी उम्र और पार्किंसन रोग से ग्रसित होने के बावजूद भाजपा सरकार ने झूठे आतंकवाद का आरोप लगाकर उन्हें जेल में रखा, उन्हें जमानत नहीं दी, चिकित्सा उपचार से वंचित रखा, पानी पीने के लिए 25 पैसे का एक स्ट्रॉ तक नहीं दिया गया। जेल में लगातार स्वास्थ्य बिगड़ने के कारण फादर स्टेन स्वामी की 5 जुलाई 2021 को हिरासत में ही मौत हो गई। उनकी मौत आतंकवाद के बहाने से विपक्ष एवं आदिवासियों को दबाने और मानवाधिकार कार्य को अपराधीकरण करने की भाजपा की नीति का उदाहरण है। कल्पना सोरेन ने लिखा है कि जैसे सबसे कमजोर वर्ग के लिए आवाज उठाने वाले फादर स्टेन को संस्थागत उपेक्षा और अन्याय से चुप कराया गया, आज उसी तरह का जुल्म हेमंत सोरेन पर हो रहा है। उन्होंने सोशल मीडिया पर फादर स्टेन स्वामी के साथ पूर्व सीएम हेमंत सोरेन की तस्वीर भी साझा की है। अब सवाल है कि क्या कल्पना सोरेन को इस बात का डर सता रहा है कि जेल में बंद हेमंत सोरेन के साथ भी किसी तरह की अनहोनी हो सकती है। झारखंड मुक्ति मोर्चा प्रवक्ता मनोज पांडे ने कहा कि इसकी चर्चा पूरे झारखंड में हो रही है। आखिर हेमंत सोरेन को बेबुनियादी आरोप में जेल में क्यों रखा गया है? कहीं ऐसा तो नहीं कि उनके साथ भी स्टेन स्वामी की तरह किसी तरह की साजिश रची जा रही हो। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार को स्पष्ट करना चाहिए कि कई नेताओं पर गंभीर आरोप हैं, फिर भी बाहर घूम रहे हैं, जबकि हेमंत सोरेन को जमीन से जुड़े दीवानी मामले में जेल में डाला गया है। यह ईडी का काम ही नहीं है। सभी जानते हैं कि भाजपा अपनी मंशा पूरी करने के लिए कुछ भी कर सकती है। वह एक संवेदनहीन पार्टी है। इस मामले पर भाजपा नेताओं की प्रतिक्रिया लेने की कोशिश की गई, लेकिन चुनाव बाद नतीजों को लेकर बुलाई गई बैठक में व्यस्तता की वजह से किसी से संपर्क नहीं हो पाया।